हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल naukari wala में। तो आज की जो वैकेंसी आ रखी है इसरो की तरफ से, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से बम्पर भर्ती का ये ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी किया गया है। और यहाँ पे बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी टाइप का कोई भी एक्सपीरियंस इन्होंने नहीं मांगा। एक परमानेंट सरकारी नौकरी आपको मिल जाती है जिसका सैलरी बहुत बढ़िया रहने वाला है। स्टार्टिंग सैलरी आपका पिचासी हज़ार रुपये पर महीने के अकॉर्डिंग आपको देखने को मिलेगा। अलग-अलग टाइप की पोजीशन आपकी रहेगी जिसको हम आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन बता देता हूं। देखिए, अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है आप यहां पे एलिजिबल हैं। अगर आपने यहां पे बी बी टेक कर रखा है आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने एम एम टेक कर रखा है तो इसको अप्लाई कर सकते हैं। और यदि आपने सिंपल ग्रेजुएशन की है तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल हैं, इसको अप्लाई कर पाएंगे। इवन यहाँ पे ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट एलिजिबल है। यदि आप इंडिया में कहीं से भी बिलोंग करते हैं आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। जो आपका सिलेक्शन रहेगा वो आपका यहाँ पे सीबीटी एग्जाम होगा, मतलब कि आपको एग्जाम देना पड़ेगा और उस एग्जाम के बेस पे आपका सिलेक्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा। इंटरव्यू भी आपका हो सकता है, स्किल टेस्ट भी हो सकते हैं, जो कि मैं आपको आगे बताने वाला हूं। और इसी वीडियो के अंदर हम अप्लाई का पूरा प्रोसेस जानने वाले हैं, तो वीडियो को अच्छे से पूरा देखिएगा बिना स्किप किए। तो बात की जाए कि अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में, लेकिन अगर आपने उससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर देना, हमारा मोटिवेशन बना रहता है जब आप वीडियो को लाइक करते हो। 900 प्लस आपको लाइक करवाने हैं, अपने दोस्तों के अंदर वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में एजुकेशन क्वालिफिकेशन को कमेंट करके बताना, जैसे कि आपकी branch, trade, pass out year, fresher हो या फिर एक्सपीरियंस होल्डर हो, ताकि मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर वही अपडेट प्रोवाइड करवा सकूंगा जो आपने कमेंट बॉक्स में बताया है मुझको। और अगर आप मुझसे कनेक्ट होना चाहते हैं तो मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक प्रोवाइड करवा रखा है कनेक्ट विथ मी का। अगर आप उस पर क्लिक करते हैं आपके सामने डायरेक्टली टैब ओपन हो जाएगा और आप जो भी प्लेटफॉर्म यूज़ करते हैं, LinkedIn, Instagram, Telegram, Facebook, WhatsApp, उस पर क्लिक करके डायरेक्टली हमसे ज्वाइन हो सकते हैं, बात कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने आपको टॉप पे दे रखा है सिलेक्टेड स्टूडेंट की लिस्ट को, तो ये उन स्टूडेंट की लिस्ट है जो कि आज टॉप एमएनसी कंपनी में काम कर रहे हैं हमारे चैनल के थ्रू। तो इसी बात पे यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आएगा और आप उसको डायरेक्टली अप्लाई कर पाओगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने डायरेक्टली ऑफिशियली नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर ली है जो कि आपको अभी स्क्रीन पे नजर आ रहा है, और हम डिस्कस करेंगे कि नोटिफिकेशन को कैसे डाउनलोड करना और अप्लाई कैसे करना उस तरीके के बारे में। तो वीडियो को अच्छे से पूरा देखना है। अब वैकेंसी आ रही है यहाँ पे इसरो की तरफ से, साथ ही साथ यहाँ पे एनआरएससी की तरफ से। एनआरएससी क्या है? नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर है जो कि इसरो के अंदर कार्य करता है, और ये वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है हैदराबाद की तरफ से।
साथ ही साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एडवर्टाइजमेंट नंबर दे दिए गए हैं, नोटिफिकेशन का डेट यहाँ पे मेंशन किया गया है जिसको आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। ऊपर कंपनी का ब्यौरा दे रखा है, इसको आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट क्लियर करना चाहूँगा दोबारा कि बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट एलिजिबल है, एक परमानेंट सरकारी नौकरी रहेगा, ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एंड यहाँ पे अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है या फिर आपने बी बी टेक कर रखा है या फिर आपने एम एम टेक कर रखा है या फिर आपने यहाँ पे डिग्री कर रखा है तो भी वो सारे कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। I hope ये समझ में आ गया होगा। इसमें आपका selection CBT exam, skill test और आपका इंटरव्यू के बेस पे हो सकता है, जो कि हम आगे डिस्कस करेंगे। वीडियो को अच्छे से पूरा देखिएगा। अब यहाँ पे बात कीजिए वैकेंसी के बारे में। देखिए यहाँ पे अलग अलग टाइप की वैकेंसी है जिसको यहाँ पे मेंशन किया गया है। सबसे पहले तो आपका सीरियल नंबर है, कौन सा पोजीशन है, पोस्ट कोड क्या है, स्पेशलाइजेशन क्या है, नंबर ऑफ पोस्ट क्या है और ये आपका एसेंशियल क्वालिफिकेशन मेंशन कर दी है। इसमें कुछ वैकेंसी निकाली गई है साइंटिस्ट की, इंजीनियर की और कुछ वैकेंसी अलग अलग पदों के लिए है जिसको हम डिस्कस कर लेते हैं। ये आपका इंजीनियर का पोजीशन रहेगा, ये भी आपका इंजीनियर का पोजीशन रहेगा और ये भी आपका इंजीनियर का पोजीशन रहेगा, साइंटिस्ट का पोजीशन रहेगा। इसमें बीएससी मांगा है, किसी के अंदर बॉटनी के अंदर मांगा है, एग्रीकल्चर में मांगा है और किसी में फिजिक्स और मैथमेटिक्स में मांगा है। अगर आपने बीएससी कर रखा है अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन बात करते हैं अब हमारी ब्रांच के अकॉर्डिंग जो आपका बी बी टेक है, डिप्लोमा है, उनमें हम देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे साइंटिस्ट और इंजीनियर का पोजीशन है, इसमें अगर आपने बी बी टेक कर रखा है यहाँ पे एम टेक के साथ, यहाँ कंप्यूटर साइंस में और या फिर जियो यहाँ पे इंफॉर्मेटिक्स के अंदर, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे नेक्स्ट वैकेंसी रहेगी आपका साइंटिस्ट और इंजीनियर के पदों के लिए। इसमें बीएससी और एमएससी मांगा जियोलॉजी के अंदर, अप्लाइड जियोलॉजी के अंदर। किसी ने कर रखा है तो आप उसको वीडियो सजेस्ट कर देना। लेकिन यहाँ पे बात कीजिए नेक्स्ट वैकेंसी के बारे में, तो यहाँ पे बोला गया साइंटिस्ट के अंदर, इसमें अगर आपने बीएससी कर रखा है, एमएससी कर रखा है, फिजिक्स के अंदर, मैथमेटिक्स में, जियोलॉजी में अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा ये भी आपका साइंटिस्ट और इंजीनियर की पोजीशन है, एमएससी किया है या फिर बीएससी किया है एग्रीकल्चर में, केमिस्ट्री में, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा साइंटिस्ट और इंजीनियर का पोजीशन है, ये देखिए। और यहाँ पे अगर आपने एमटेक कर रखा है या साथ ही साथ यहाँ पे आपने बीटेक कर रखा है और आपका प्लानिंग भी आर्किटेक्चर में कर रखा है तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे और वैकेंसी है, ये भी आपका साइंटिस्ट और इंजीनियर के पदों के लिए वैकेंसी है। इसमें आपने बी बी टेक किया है सिविल के अंदर, एग्रीकल्चर में, यहाँ पे तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। ये आपका और में दे रखा है, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे अगर आपने बी बी टेक कर रखा है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं इन सारे स्पेशलाइजेशन के अंदर। उसके अलावा ये भी आपका वैकेंसी है साइंटिस्ट और इंजीनियर का। इसमें आप देख सकते हैं कि और में दे रखा है कि अगर आपने एमटेक कर रखा है सिविल में तो ठीक है, एलिजिबल है। और में दे रखा है कि अगर आपने यहाँ पे वाटर रिसोर्सिंग के अंदर इंजीनियरिंग कर रखा है या फिर आपने बी बी टेक कर रखा है सिविल में, एग्रीकल्चर में, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। और ये भी आपका वैकेंसी निकाला गया है साइंटिस्ट और इंजीनियर का, M M E M tech कर रखा है रिमोट सेंसिंग के अंदर या फिर जे एस के अंदर, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे बी बी टेक कर रखा है सिविल में, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं या फिर एग्रीकल्चर के अंदर। उसके अलावा यहाँ पे मेडिकल ऑफिसर की वैकेंसी है। अब यहाँ पे डिप्लोमा की वैकेंसी आ चुकी है, नर्स के अंदर ये वैकेंसी निकाली गई है।
उसमें दे रखा है कि अगर आपने दसवीं बारहवीं कर रखा है, फर्स्ट क्लास आपने डिप्लोमा कर रखा है यहाँ पे तीन साल का, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। जनरल नर्सिंग के अंदर अगर आपने डिप्लोमा की है तो आप एलिजिबल है। ये आपकी डिप्लोमा की वैकेंसी कवर हो चुकी है। नेक्स्ट वैकेंसी जो आपको देखने को मिलेगी लाइब्रेरी असिस्टेंट की वैकेंसी है। इसमें आपका डिग्री मांगे, अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है फर्स्ट क्लास मतलब कि सिक्सटी परसेंट के साथ, और यहाँ पे मास्टर डिग्री कर रखा है तो आप इसके लिए एलिजिबल है। लाइब्रेरी साइंस में, लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस के अंदर या फिर उसके इक्विवेलेंट अगर आपने कर रखा है तो आप एलिजिबल रहेंगे। उसके अलावा अगर बात की जाए यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, तो मैं आपको यहाँ पे परसेंटेज क्राइटेरिया फिक्स कर रखा है। अगर आपने बी बी टेक कर रखा है तो पैंसठ परसेंट होने चाहिए, सिक्सटी फाइव परसेंट होने चाहिए। अगर आपने बी एस सी कर रखा है तो साठ परसेंट होने जरूरी है। बाकी आप इसको अच्छे से देखेंगे आपको समझ में आ जाएगा। और यहाँ पे बोला गया है कि अगर आप नर्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपने दसवीं बारहवीं किया है, फर्स्ट क्लास आपका डिप्लोमा होना चाहिए तीन साल का नर्सिंग के अंदर, तो आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। लाइब्रेरी साइंस में बोला गया है कि आपका साठ परसेंट होने जरूरी है, फर्स्ट क्लास मतलब कि सिक्सटी परसेंट का क्राइटेरिया कंप्लीट होना चाहिए। क्या काम रहेगा उसका पढ़ लेना। नेचर ऑफ वर्क के बारे में यहाँ पे डिटेल से बताया गया है। नोटिफिकेशन काफ़ी बड़ा है तो हम इसको जल्दी से डिस्कस कर रहे हैं। ये आपकी Job लोकेशन देखने को मिलेगी, इसमें अलग अलग टाइप का Job लोकेशन यहाँ पे दिया गया है। एंड यहाँ पे सैलरी क्या रहेगा उसके बारे में जाने तो यहाँ पे जो आपका साइंटिस्ट इंजीनियर की जो पोजीशन है उसका सैलरी बयासी हज़ार के अप्रॉक्स देखने को मिलेगा, इक्यासी हज़ार नौ सौ छः रुपये। और आपका मेडिकल ऑफिसर का वैकेंसी भी आपका इक्यासी हज़ार नौ सौ छः रुपये। नर्स का जो सैलरी रहेगा और लाइब्रेरी असिस्टेंट का सैलरी रहेगा वो आपका पैंसठ हज़ार पाँच सौ चौपन रुपये, लगभग साढ़े पैंसठ हज़ार रुपये के अप्रॉक्स आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे एज क्राइटेरिया फिक्स किया गया है, जैसे कि साइंटिस्ट का जो पोजीशन है उसमें अठारह से लेके आपका तीस साल रहेगा, किसी में अठारह से लेके आपका अट्ठाईस साल रहेगा, जो कि पोस्ट कोड के अकॉर्डिंग दिया गया है। और यहाँ पे नर्स का जो आपका रहेगा और जब आपका लाइब्रेरी असिस्टेंट का रहेगा उसमें अठारह से लेके पैंतीस साल तक का एज क्राइटेरिया मेंशन किया गया है। एज रिलैक्सेशन आपको मिल जाता है यहाँ पे। एप्लीकेशन फीस रहेगा वो आपका साढ़े सात सौ रुपये एप्लीकेशन फीस रहेगा। लेकिन अगर आप पेपर अटेंड कर लेते हैं, यहाँ पे जाके पेपर दे देते हैं, तो आपको अगर आपकी category S S T P W D ex serviceman है तो साढ़े सात सौ रुपये पूरे रिफंड होंगे। और अगर आप यहाँ पे जनरल, ओबीसी या फिर ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको पाँच सौ रुपये वापस से रिफंड हो जाएंगे उन कैंडिडेट को जिन्होंने पेपर यहाँ पे अटेंड किया है, जो कि पेपर देने यहाँ पे गए हैं। उसके अलावा यहाँ पे बात की जाए कि आपका जो रहेगा पेमेंट आप इंटरनेट बैंकिंग यहाँ पे आप कर सकते हैं यूपीआई के थ्रू और डेबिट कार्ड के थ्रू यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। कौन कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करना है इस नोटिफिकेशन में मेंशन कर रखे हैं, इसको आप पढ़ सकते हैं। सिलेक्शन क्या रहेगा, जैसे कि साइंटिस्ट का जो पोजीशन है और इंजीनियर का जो पोजीशन में पोजीशन है उसमें आपका रिटन एग्जाम प्लस इंटरव्यू रहेगा। नर्स का और लाइब्रेरी असिस्टेंट का है उसके अंदर आपका रहेगा written exam plus skill test आपका रहने वाला है, तो उसके अकॉर्डिंग आपका सिलेक्शन देखने को मिलेगा। और मेडिकल ऑफिसर का आपका इंटरव्यू होगा। क्वेश्चन पेपर टेम्पलेट के अकॉर्डिंग बता दिया है कि आपका पैटर्न क्या रहेगा, ये मैं नोटिफिकेशन प्रोवाइड करवा दूंगा, डिस्क्रिप्शन के अंदर डाउनलोड कर लेना और पैटर्न को एक बार अच्छे से देख लीजिएगा।
अब बात की जाए यहाँ पे कि एग्जाम सेंटर कौन-कौन से रहते हैं, जैसे कि यहाँ पे आपका रहेगा अहमदाबाद, बेंगलोर, उसके बाद आपका केरला का, मुंबई का, नागपुर का, न्यू दिल्ली का, जोधपुर का, चेन्नई का, हैदराबाद का, कोलकाता का। ये आपके एग्जाम सेंटर रहेंगे। 10 एग्जाम सेंटर है। इन सेंटर पे जाके आपको एग्जाम को देना पड़ेगा और क्वालिफाई करते हैं तो आपका इंटरव्यू स्किल टेस्ट हो सकता है। उसके बाद अगर बात की जाए यहाँ पे कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में, जैसे कि नोटिफिकेशन काफ़ी बड़ा है तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट को डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि इसका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो 22 जनवरी से स्टार्ट हो चुका है। लास्ट डेट रहेगा यहाँ पे 12 फरवरी, तो 12 फरवरी तक आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अब जान लेते हैं कि इसको अप्लाई कैसे करना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक प्रोवाइड करवा रखा है अप्लाई का, उस पर क्लिक करना है तो आपके सामने डायरेक्टली या ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगी, जो कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। चलिए बात कर लेते हैं कि यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन को कैसे डाउनलोड करना है और अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में। तो अभी हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया था कि इसका कौन-कौन सा पोजीशन रहता है, जॉब लोकेशन कौन-कौन सा देखने को मिलेगा, एग्जैक्ट सैलरी आपका क्या रहेगा, साथ ही साथ एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, सिलेबस क्या रहेगा एंड यहाँ पे आपका, आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा। ये सभी चीज़ें अभी हम थोड़ी देर पहले डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो अगर आप अभी तक ये वीडियो देख रहे हो मतलब कि आप एलिजिबल हो, इसको अप्लाई कर सकते हो, तभी तो आप वीडियो देख रहे हो। और मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इनके ऑफिशियली वेबसाइट का लिंक दे रखा है, अगर आप ध्यानपूर्वक देखेंगे तो आपको दिख जाएगा। उस पर, उस पर आपको क्लिक करना है सिंपली, तो ये टैब ओपन होगा। अब यहाँ पे आपका रहेगा government of India, national remote sensing centre, Indian space research organisation के अंदर ये आपका एनआरएससी आता है, जो कि ये इसरो के अंदर कार्य करता है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको आ जाना ऑफिशियली वेबसाइट पे और आपको यहाँ पे इनके कैरियर वाले ऑप्शन पे थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको दिखेगा इसका एडवर्टाइजमेंट, तो इस पे आप क्लिक करेंगे, डायरेक्टली आपके मोबाइल में, आपके लैपटॉप में, आपके पीसी में, जो भी आप डिवाइस यूज कर रहे हैं उसके अंदर ये नोटिफिकेशन डाउनलोड हो जाएगा। उसको अच्छे से एक बार दोबारा रीड कर लेना कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, क्या करना है। मैंने पहले समझा दिया है, फिर भी आप उसको अच्छे से रीड कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे तो आप क्लिक करके नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। ये आपकी पहली बात कि आप आराम से नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। अब दूसरा क्या काम क्या रहेगा कि आपको अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन का बटन आपको मिल रहा है, ठीक है। तो सिंपली आपको इस बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप अप्लाई ऑनलाइन वाले बटन पे क्लिक करेंगे आपके सामने ये टैब ओपन हो जाएगा, एनआरएससी ई रिक्रूटमेंट एप्लीकेशन, ये आपका टैब ओपन होगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपको स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पे बोलेगा भाई ईमेल पासवर्ड डालो। तो अगर आपने यहाँ पे अपना अकाउंट क्रिएट ही नहीं किया है तो आप ईमेल पासवर्ड कैसे डालोगे। सबसे पहले तो आपको यहाँ पे इनकी ऑफिशियली जो वेबसाइट है वहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा और आपको अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा इस पोर्टल पे, ठीक है। तो आपको नीचे आना है और यहाँ पे आपको मिलेगा कि न्यू यूजर का बटन। तो मेरे भाई सबसे पहले जिन कैंडिडेट ने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, जो यहाँ पे एलिजिबल है रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, तो सबसे पहले तो आपको अकाउंट को क्रिएट करना पड़ेगा।
अकाउंट क्रिएट करने के बाद आपका ईमेल आईडी पासवर्ड जनरेट हो जाएगा, उसको यहाँ पे डाल देना और लॉगिन करके यहाँ पे डायरेक्टली आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं पहले क्या करता हूँ मेरे भाई, यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ, न्यू यूजर वाला बटन है तो यहाँ पे क्लिक करता हूँ, एक न्यू टैब ओपन हो जाएगा जो कि बोलेगा साइन अप का। तो आपको यहाँ पे सिंपली क्या करना है, जैसे कि आपको एक फॉर्म दिया गया है, आपने डिप्लोमा कर रखा है, बी बी टेक कर रखा है, एम ई एम टेक कर रखा है, तो आपका क्वालिफिकेशन इतना है कि आप इसको अच्छे से पढ़ के समझ सकते हैं और आप इसको अच्छे से फिल कर देना, क्योंकि आपका नाम, आपका डीओबी, आपका ईमेल आईडी और आपको जो पासवर्ड क्रिएट करना है वो आपको वापस से रीटाइप पासवर्ड करना है, आपके मोबाइल नंबर, ये सारी चीज़ें आपको कर लेनी है। और यहाँ पे साइन अप का बटन है, इस पर क्लिक करके साइन अप कर लेना है। जैसे आपका साइन अप हो जाएगा, आपकी ईमेल आईडी पे वहाँ पे मिलेगा आपको एक पासवर्ड। वो आपको क्या करना है, यहाँ पे जैसे ही आपको ईमेल आईडी पे एक पासवर्ड मिलेगा तो आपको अपनी ईमेल आईडी डालनी है, जो पासवर्ड मिला है उसको डालना है और यहाँ पे जो कैप्चा कोड है यहाँ पे डाल देना है। सेंड ओटीपी पे बटन पे क्लिक करके और जो आपके ईमेल आईडी पे जो ओटीपी आ रहा है उस पर क्लिक करके डायरेक्टली आप इसको लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद आपको ये फॉर्म को अप्लाई कर देना है। एक सिंपल सा प्रोसेस है, डॉक्यूमेंट आप खुद ही अपलोड करोगे जो भी डॉक्यूमेंट नोटिफिकेशन में बताए गए हैं। फिर भी कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लेना। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड है, एंड कमेंट बॉक्स में जरूर बता देना कि आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन कौन सा है, कौन सी जॉब आप सर्च कर रहे हो। ऑल the very best, जय हिंद।